नमस्कार दोस्तों, राजाओं की स्थली कहे जाने वाले राजस्थान, संस्कृतियों की राजधानी कहे जाने वाले राजस्थान, पूरे पर्व और महोत्सव का गढ़ कहे जाने वाले राजस्थान, केसरिया पधारो मारे देश कहे जाने वाले राजस्थान की आज 10 मिनट शो में हम जानकारी लेने आए हैं। आप सभी का स्वागत करती हूं मैं Unnati Jain the 10 minute show में, जहां पर हमने शुरू की है न्यू सीरीज, जिसके अंतर्गत हम ले रहे हैं प्रत्येक राज्य की राज्यवार जानकारी। उसी श्रृंखला के अंतर्गत मध्य प्रदेश, उत्तर प्रदेश पढ़ने के बाद अब आ चुके हैं हम दोस्तों राजस्थान में। राजस्थान के सभी सांस्कृतिक रंगों को लेकर के, राजस्थान की सभी जानकारियों को लेकर के आप सभी का स्वागत है। अगर आप लोग इस वीडियो तक पहुंच चुके हैं तो फटाफट वीडियो को लाइक कर दीजिए, शेयर कर दीजिए सभी दोस्तों के बीच में, और खासकर उन दोस्तों के बीच में जो राजस्थान के हैं या फिर राजस्थान जाना चाहते हैं। आप सभी का स्वागत है। मैं Unnati Jain the 10 minute show में आप सबका स्वागत करती हूँ। आप सभी जल्दी जल्दी से आ जाइए और सारी की सारी न्यू सीरीज को प्यार देते रहिए ताकि ज्यादा से ज्यादा लोगों तक यह पहुंच सके। आज हम जो डिस्कशन करने वाले हैं वो रंगीले राजस्थान की डिस्कशन है। यह जो रंगीला राजस्थान है यह केवल सांस्कृतिक वेशभूषा में रंगीन नहीं है, यह अपने ऐतिहासिक इतिहास में रंगीन है, यह अपने संस्कृति क्षेत्र में रंगीन है, यह अपने खान पान में रंगीन है और यह अपनी भाषाओं में, अपने पर्यटन क्षेत्रों में भी रंगीन है। अगले 10 मिनटों में हम इस राजस्थान की पूरी पूरी जानकारी लेने वाले हैं। सभी स्टूडेंट winners institute के विनर्स प्रैक्टिस जोन और खासकर winners institute के ऑफिशियल टेलीग्राम चैनल को फॉलो कर सकते हैं, जहां पर आपको सारी की सारी न्यूज और पीडीएफ मिल जाती है। शुरुआत करते हैं शुरू से, यानी कि अगर हम राज्य के गठन के बारे में बात करें तो ये एक अच्छा तरीका होगा राज्य को समझने का। तो अभी हाल ही में ही 30 मार्च को राजस्थान गवर्नमेंट ने अपने गठन के 75 वर्षों को पूर्ण किया है। इसका मतलब ये है कि राजस्थान की स्थापना होती है 30 मार्च 1949 को। दोस्तों 30 मार्च को राजस्थान अपना गठन भी मनाता है। क्षेत्रफल की दृष्टि से देखा है और साथ ही साथ जिलों की दृष्टि से देखा जाए तो राजस्थान 50 जिले 10 संभाग या मंडलों से विकसित हुआ है। साथ ही साथ अगर बात करें राजस्थान के प्राचीन नाम की तो मरुकांतर या फिर राजपूताना भी कहा जाता था। राज्य की आकृति अगर बोले तो यह एक विषम चतुर्भुज है, या फिर अगर पहली दृष्टि से देखते हैं तो यह कुछ पतंग की आकृति के समान भी दिखाई देती है। तो विषंग विषम चतुर्भुज और पतंग की आकृति आपको इसमें दिख सकती है। साथ ही साथ अगर उच्च न्यायालय की बात करें तो यह कहाँ पर है? जोधपुर में है, लेकिन राजधानी आपको जयपुर में देखने को मिलती है। अगर आप इस मानचित्र को ध्यान से देखते हैं तो आपको कुछ चीजें और हैं जो व्यवस्थित रूप से पाएंगे कि यह संपूर्ण क्षेत्र कठपुतली नृत्य के लिए प्रसिद्ध है। साथ ही साथ यहाँ पर सांस्कृतिक लोक नृत्य और सांस्कृतिक गतिविधियों के लिए भी यह चर्चा में रहता ही रहता है। अगर हम बात करते हैं राजस्थान के राजकीय प्रतीकों के बारे में, क्योंकि परीक्षा में यह महत्वपूर्ण रूप से पूछा ही पूछा जाता है, तो देखना जरा, राजकीय पशु के रूप में आपको चिंकारा और यहाँ पर गोडवाना या गोडावण राजकीय पक्षी के रूप में, घरेलू पक्षी के रूप में आपको यहाँ पर सबसे ज्यादा देखने को मिलेंगे कैमल यानी कि ऊंट। वृक्ष के रूप में खेजड़ी का वृक्ष यहाँ पर प्रसिद्ध है। राजकीय पुष्प जो है वो रोहिड़ा के फूल हैं। और लोक नृत्य की तो क्या ही बात करें, यह लोक नृत्य है घूमर, जो कि राजस्थान का राजकीय लोक नृत्य है। राजकीय खेल की बात करें तो बास्केटबॉल राजकीय खेल है। आप मुझे कमेंट सेक्शन में बताएंगे कि बास्केटबॉल खेल में खिलाड़ियों की संख्या कितनी। आगे बढ़ेंगे राजस्थान की इस सीरीज को और ज्यादा पढ़ने के लिए, तो सामान्य जानकारी के अंतर्गत हम पढ़ेंगे कुल संभागों की संख्या 10, जिसके अंतर्गत सीकर, पाली, बांसवाड़ा, जयपुर, जोधपुर, अजमेर, कोटा, उदयपुर, बीकानेर और भरतपुर। अगर अगर राजनीतिक जानकारी लें तो राजनीतिक जानकारी के अंतर्गत अगर हम विधायिका की बात करें, पहली बात तो यह एक सदनीय है, केवल विधानसभा है, विधान परिषद का यहाँ पर विस्तार नहीं किया गया है। साथ ही साथ राज्यसभा में है 10 सीटें, लोकसभा में है कुल 25 सीटें, और इन 25 सीटों में अगर हम बात करें अनुसूचित जाति और अनुसूचित जनजाति की, तो एससी है यहाँ पर 4 सीट और एसटी के लिए एलोकेटेड है टोटल यहाँ पर 3 सीट, मतलब कि 7 सीट यहाँ पर रिजर्व है टोटल 25 सीटों में लोकसभा चुनाव के लिए। यह प्रश्न महत्वपूर्ण। राज्य की विधानसभा सीटों की बात करते हैं तो राज्य की विधानसभा सीट है 200, मतलब 10, 50, 200, 10 राज्यसभा, 50 लोकसभा और 200 विधानसभा सीटें हैं। राज्य राजस्थान के विधानसभा के प्रथम अध्यक्ष की बात की जाती है तो नरोत्तम लाल जोशी का नाम आपको ध्यान में रखना चाहिए। ये जानकारी यहाँ तक अच्छी लगी हो तो फटाफट वीडियो कर दीजिए, शेयर कर दीजिए, क्योंकि जानकारी अभी खत्म है, अभी और बची हुई है। देखते हैं क्षेत्रफल की दृष्टि से राजस्थान का सबसे बड़ा जो जिला है वो जैसलमेर है। साथ ही साथ सर्वाधिक वर्षा वाला स्थान माउंट आबू है, ये भी आपको ध्यान में रख लेना चाहिए। यह गुरु शिखर पर्वत पर, अरावली पर्वतमाला पर स्थित है, ये भी जानकारी होना चाहिए। सर्वाधिक वर्षा वाला जिला अगर पूछा जाता है तो इतनी वर्षा झेली नहीं जाती है, तो जिले का नाम है झालावाड़। सबसे कम वर्षा कहाँ पर होती है तो जैसलमेर रेगिस्तानी इलाके में न्यूनतम वर्षा होती है। प्राचीनतम पर्वत जैसा मैंने बताया अरावली श्रृंखला, अरावली श्रृंखला का गुरु शिखर पर्वत भी आपको याद रख लेना चाहिए। अगर राजस्थान के निकटतम सबसे बंदरगाह, निकटतम बंदरगाह है तो गुजरात का कांडला बंदरगाह है। थार मरुस्थल का प्रतिशत राजस्थान में टोटल 61% है, यह भी एक बड़ा प्रतिशत इस राज्य को घेरता है। राजस्थान के भौगोलिक क्षेत्रों की संख्या देखना तो कितनी विविधता, मैंने पहले ही बोलाया है कि राजस्थान केवल सांस्कृतिक, राजनीतिक, सामाजिक क्षेत्र में विविध नहीं है, अपितु राजस्थान भौगोलिक क्षेत्रों में भी विविधता रखता है, जिसके अंतर्गत पश्चिम का मरुस्थलीय क्षेत्र, अरावली पर्वतीय प्रदेश, पूर्वी मैदान प्रदेश और दक्षिण पूर्वी पठार, ये चार भौगोलिक क्षेत्र इस पूरे राजस्थान में स्थित है। अब तब देखते हैं कुछ और जानकारी, सामान्य जानकारी 10 मिनटों में। प्रमुख अगर हम बात करते हैं जलप्रपातों की, तो चूलिया जलप्रपात जो कि चंबल नदी में स्थित है। हाँ जी दोस्तों, चंबल नदी मध्य प्रदेश से जरूर निकलती है, लेकिन मध्य प्रदेश के बाद ये राजस्थान में ही प्रवेश करती है। फिर उसके बाद भीमताल जलप्रपात जो कि मांगली नदी पर है, साथ ही साथ मेनाल जलप्रपात मेनाल नदी पर ही है। दिर जलप्रपात कांकुड़ नदी और भीलवेरी जलप्रपात भीलवेरी नदी पर है। ये कुछ प्रमुख जलप्रपात है जो नदी से संबंधित या फिर इनके जिलों से संबंधित आपसे परीक्षा में पूछा जाएगा। जैसा कि अपन ने पहले ही डिस्कशन किया है कि राजस्थान उत्सवों, पर्वों, लोक त्योहारों की भूमि है, तो यहाँ पर उत्सव, पर्वों, लोक त्योहारों की संख्या बहुत अधिक है। मैंने कोशिश की है कि कुछ प्रमुख लोक नृत्य पर्व त्योहार आपके समक्ष आ सके। तो देखना जरा, अगर राजस्थान में ऊंट है, घरेलू पशु जैसा हमने बोला, तो यहाँ पर बीकानेर में मनाया जाता है ऊंट उत्सव। परीक्षा में ये टपने वाला है और पूछा भी गया है, तो थोड़ा ध्यान से देख लें। पतंग उत्सव जयपुर, करौली वर्ल्ड फेयर करौली में शेखावटी क्राफ्ट बाजार याद रख लेना, विंटेज कार रैली भी निकाली जाती है, photo festival, world music festival भी यहाँ पर मनाया जाता है। साथ ही साथ लेक फेस्टिवल, क्योंकि झीलों की नगरी, झीलों का शहर ही उदयपुर है, तो लेक फेस्टिवल मनाया जाता है उदयपुर में। साथ ही साथ आपको ध्यान में रख लेना चाहिए कुंभलगढ़ फेस्टिवल कहाँ पर होता है, राजस्थान दिवस जयपुर राजधानी में ही मनाया जाता है। देखना दोस्तों, संख्या बहुत सारी है उत्सव पर्वों की। जोहर मेला चित्तौड़गढ़ में, क्योंकि यह रानी पद्मिनी से संबंधित है तो यह इससे संबंधित होना चाहिए। गणगौर जयपुर में। साथ ही साथ याद रखना महावीर जी का मेला और याद रखना रथ यात्रा, ये भी आपकी परीक्षा में पूछा जाएगा। तीज महोत्सव, महाराजा दाहर सेन महोत्सव और कजली तीज आदि आदि, आज पृथ्वीराज जयंती आदि आदि महोत्सव आपको याद कर लेने चाहिए, क्योंकि परीक्षा में केवल राजस्थान पीएससी या फिर राजस्थान के एग्जाम्स नहीं, ऐसे सभी एग्जाम्स जो कि स्टैटिक जीके पूछता है उन सभी एग्जाम्स में यह क्वेश्चन आ सकता है। बात करते हैं राजस्थान के संरक्षित क्षेत्रों के बारे में। ध्यान से फोकस करना कि संरक्षित क्षेत्र के अंतर्गत रणथंभौर एक संरक्षित क्षेत्र है जो कि सवाई माधोपुर में है, केवलादेव भरतपुर में, मुकुंदरा हिल्स कोटा में, डेजर्ट मरुस्थल जैसलमेर में और सरिस्का अलवर में है, जो कि संरक्षित क्षेत्रों में शामिल करे गए हैं। भारत में पहला सोलर पावर प्लांट जो लगाया गया था वो फलौदी जोधपुर में। राज्य का पहला सोलर पार्क लगाया गया था वो भी जोधपुर में। और भारत में पहला सोलर ऊर्जा फ्रिज जो लगाया गया था वो वालेसेर वालेसर जोधपुर में लगाया गया था। ये कुछ तथ्य है जो तुम्हें ध्यान में रख लेना चाहिए। अगर हम आगे बढ़ते हैं तो ये भी आपको ध्यान में रखना चाहिए कि जो आपको प्रश्नों के उत्तर देने हैं वो मुझे कमेंट बॉक्स में जरूर देना। मेरा पहला प्रश्न है बास्केटबॉल में कुल खिलाड़ियों की संख्या। दूसरा प्रश्न है राजस्थान के वर्तमान मुख्यमंत्री और राजस्थान के वर्तमान राज्यपाल। तीसरा मेरा प्रश्न होने वाला है राजस्थान के उच्च न्यायालय के मुख्य न्यायाधीश कौन है। जितने प्रश्न मैंने आपसे पूछे हैं मुझे उन प्रश्न मुझे उन प्रश्नों का उत्तर कमेंट बॉक्स में चाहिए। ये न्यू सीरीज आपको पसंद आ रही है कि नहीं आ रही है ये मुझे जरूर बताना। वीडियो को लाइक कर देना, शेयर कर देना और कमेंट बॉक्स में बताना कि अगला राज्य किस कौन सा होगा जिसकी जानकारी ले सकते हो। वैसे तुम लोगों ने प्रिडिक्शन बहुत अच्छा लगा लिया था कि मैम अब आप राजस्थान पढ़ाओगी, तो हाँ जी राजस्थान है। अब अगला राज्य कौन सा होगा ये जरूर मुझे बताना। मैं मिलती हूँ आपको रोज सुबह आठ बजे अफेयर्स की क्लास में। तब तक के लिए सभी को टाटा बाय बाय, जय हिंद। काटना।